नमस्कार आदाब सस्रियकाल गोड लागातनी धुन्द में लौका ताकि ना ही पीछे आपने भोशपुरी बोला अंजना ओमकश्यप भोशपुरी बोलती है इससे बड़ी बात क्या हो सकती है आज तक सारे भासाओं का सम्मान कर रहा है बट ये तो हमारे लिए सर्प्राइज हो गई लाजशमराद हिंदी में बात होका था उर्दू के बात होका था तो हम सोच निया भोशपुरी ओ बोलल जाए अब हमरा जीर हमरा के जगाओं में तो हम गाना गावे लागवा हूँ तो गाना से शुरुआत होवा चाही कि नहीं हम अगर आप जैसे आप बोलिएगा शुरू करने को हम एक ऐसा भोशपुरी गीत आपको सुनाएंगे जिसमें नारी के कोमल मन की एक ऐसी बात है नारी क्यों महान है इसका एक गाना है का दिहीं जी एकदम गा दो हरे फेक की दिहले थारिया फेक की दिहले थारिया बलाम गई ले जरिया पहूं चले की ना अंजना जी सर ये लोग आपका गाना गार है हाँ गार है ना मेरा रू कहतिया थारिया फेक दो थारिया फेक देहले जरिया गेले कर चिंता नहीं खे उसकी चिंता क्या है ? उसको इस बात की चिंता नहीं डाट दिये थाली फेक दिये उसको चिंता है कि जैसे भी है ठीक ठाक से पहुंच गए कि नहीं मेरे साज़न इतनी चिंता हो मैं दिल्ली में भोजपूरी के जरिए लगता है आपने नबस पर हाथ रख दी जी का मैंने मैं तो रोम रोम मेरा करजदार है आगे भी रहेगा बोचपुरी फिल्म की बात हो रही थी बोचपुरी फिल्म में जो आवास थोड़ी बढ़ानी होगी नितीश आवास बोश्पूरी फिल्म में जो भी योगदान आपका रहा है वैसे आपकी फिल्मों के नाम बताएं क्या यहां पे दरोगा बाबू I love you ससरा बड़ा पैसा वाला पैसा वाला दमाद जी देहाती बाबू धर्ती कहे पुकार के एलान ना कर ला यह हो रहे मैंने अभी तक 99 फिल्म कर ली है हम सौवा फिल्म का शूटिंग इस समय शुरू कर दिये हैं जितना समय मिलता है सब्ता हमें दो दिन काम करता हूं उसका नाम है आखरी पलायन यह राजनीती पॉलिटिक्स के अखाडे में बन रही है यह फिल्म मैं चाहता हूं कि गाओं में भी लोग रहें अपने जो उनकी हुनर हैं उनका प्रयोग करें तो गाओं से आखरी पलायन मतलब कहता लाश्ट में कि अब हम गाओं छोड़के नहीं जाएगा तो मैं चाहता हूं कि पढ़े लिखे लोग हुनरवाज लोग जो लोग देश को कहीं भी अमेरिका रहके भी अगर कुछ दे सकते हैं तो फिर क्यों न थोड़ा अपने गाओं को दें क्यों इसके लिए मैं फिल्म बना रहा हूं लेकिन भोजपूरी अश्लीलता का परियाय बन गई फिल्मे ना कुछ मिल के बनो ले बड़ा सौन सब नहीं खे सब नहीं खे देखिए चर्चा का उतना की चर्चा वही के होता जहां गड़बड़वा मैं मानता हूँ कुछ लोग हैं जो अग्यानी हैं लेकिन बहुत लोग ऐसे भी हैं जैसे अभी गाना हम सुनाए तो भोजपूरी है के गाना सब का यादवा क्यों भैया हमारे भोजपूरी कबीर बाबा ने क्या लिखा कि कभी रा जब हम पैदा भायो ये जग हसे हम रोए और ऐसी करनी कर चलो कि हम हसे जग रोए हम हसे जग रोए चदरिया जीनी रे जीनी चदरिया जीनी रे जीनी अरे कुछ के न ओढ़न याई चदरिया दाग दाग कर दीनी रे दाग दाग कर दीनी कुछ ने ऐसी ओढ़ी चादर जसकी तसधर दीनी चदरिया यो तो बोजपूरी वा आओ दीवा पर उसब पर लगाम कैसे लगे जो है और उनको लगता है कि सिर्फ हम बहुत क्लोस टू पॉंट जाएंगे तभी भोजपूरी बिकेगे चट देनी मार देली खीच के तमाचाही हांस देल रिंकिया के पापा है अब बताओ इसमें ऐसा मैं सच बताओ अंजना जी बहुत सारे अच्छा चगीद बने हैं लेकिन वही कहा जाला ना कि एगो गंदा मचली पुरा इतलाव के आज तक पे चर्चा आप कर दे रहे हो तो ये अच्छा हो जाएगा अच्छा होगा और बिहार के लाला फिर क्या कहेंगे हो तो कहेंगे जीलिके बाला जीया दस हजार साल हर जीया हो भारत के नोनिहाlla टनी धूम धाम से तनी जूम जाम के अपने करम से अपने माटी के मान बढ़ा वाये भाया वाया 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 झाल